देश में एक बार फिर नोटबंदी जैसे हालात नजर आ रहे हैं। कुछ राज्यों और कई शहरों में एटीएम से कैश नहीं निकल रहा है। दिल्ली में भी कुछ एटीएम में ऐसी ही स्थिति बनी हुई है। कई स्थानों पर तो ऐसा हो रहा है कि मोबाइल पर निकासी का मैसेज तक आ रहा है और पैसे निकल नहीं रहे हैं। इतना ही नहीं, ईमेल के जरिए भी संदेश जा रहा है लेकिन पैसे नहीं निकले हैं। कुछ जगह एटीएम में निकासी पर कैश निकासी की सीमा तय कर दी गई है। इधर वित्त राज्य मंत्री का कहना है कि कैश की कोई किल्लत नहीं है, ये अलग बात है कि कहीं कम है तो कहीं ज्यादा है। उन्होंने कहा कि दो से तीन दिन में सब ठीक हो जाएगा। बता दें कि उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश से लेकर गुजरात तक के कई शहरों में एटीएम से नकदी नहीं मिल रही है। बताया जा रहा है कि कई बैंकों की शाखाओं से भी लोगों को निराश लौटना पड़ रहा है। कहा जा रहा है कि बैंकों में बढ़ते एनपीए ने बैंकिंग प्रणाली को हिलाकर रख दिया है। बैंकों की साख पर सवाल खड़ा हो गया है। इन्हें उबारने के लिए खातों में जमा रकम के इस्तेमाल की अटकलों ने ग्राहकों को डरा दिया है। ऐसे में पैसा निकालने की प्रवृत्ति एकाएक बढ़ गई है और एटीएम पर दबाव चार गुना तक बढ़ गया है। उत्तर बिहार के ज्यादातर बैंकों में नकदी नहीं होने से शहर से लेकर ग्रामीण क्षेत्रों में एटीएम व बैंक शाखाओं में रुपए के लिए हाहाकार मचा है। बिहार के मुजफ्फरपुर के बैंकों के करेंसी चेस्टों से समस्तीपुर, दरभंगा, गोपालगंज, सारण, सीवान, पूर्वी व पश्चिमी चंपारण को नकदी दी जाती है। पिछले डेढ़ माह से इन जिलों में कैश की आपूर्ति नहीं हो रही है। इस कारण यहाँ भी कैश संकट गहरा गया है। गुजरात में बैंकों और एटीएम में नकदी की किल्लत के कारण लोगों की मुश्किलें थमने का नाम नहीं ले रही हैं। कुछ दिन पहले उत्तर गुजरात में पैदा हुए इस संकट ने अब लगभग पूरे राज्य में अपना पैर पसार लिया है। लोगों एक बार फिर नोटबंदी जैसे हालात का सामना करना पड़ रहा है। बैंकों ने नकदी निकालने की सीमा तय कर दी है, जबकि अधिकतर एटीएम में पैसा ही नहीं है। गुजरात के महेसाणा, पाटन, साबरकांठा, बनासकांठा, मोडासा के अलावा अहमदाबाद, वडोदरा, सूरत जैसे बड़े शहरों में भी नकदी संकट बना हुआ है। पिछले साल मई में 2000 के नोटों को छापना बंद कर दिया गया था। इसकी जगह 500 और 200 रुपए के नोटों को लाया गया। इससे एटीएम में डाले जा रहे नोटों की वैल्यू कम हो रही है। गौर करने की बात है कि अगर 2000 के नोटों से एटीएम को भरा जाए तो 60 लाख रुपए तक आ जाते हैं। 500 और 100 के नोटों से ये क्षमता महज 15 से 20 लाख रुपए रह गई है। इसके अलावा समस्या का एक कारण यह भी है कि 200 के नोट के लिए एटीएम तैयार नहीं है। अभी तक महज तीस फीसदी एटीएम ही दो सौ रुपए को लेकर कैलिब्रेट हो सके हैं, यानी सत्तर फीसदी एटीएम दो सौ का नोट देने में सक्षम ही नहीं है। इतना ही नहीं, आरबीआई की रैंडम जांच में पाया गया है कि करीब तीस फीसदी।